चार सीटों पर वोटिंग वोई और चार सीटों में कुल मिलाकर 38 उमीदवारों का भाग्य वोटर्स ने इवियम में गैद कर दिया किसको जनता का अर्शिरवाद मिला और किसी जनता ने नकार दिया ये चार जोन को ही पता चलेगा लेगन उसके पहले सभी दनों ने अपनी अपनी बातें रखी है सामने दावे वादे हुए उससे ये साफ है कि मुकाबला जबर्दस्त है बिहार में चार सीटों पर वोटिंग पूरी हो गई वोटर्स ने अपना मत इवियम में कायद कर दिया और इसी के साथ शुरू हो चुका है दावों का दौर बीजेपी कहती है लालटेन भुझ गया है अगले मतदान तक लालटेन साफ हो जाएगा तो चिराग पासवान डावा करते हैं कि हम लोग बड़े अंतर से चुनाव जीत रहे हैं इस बात को ध्यान जरू दीजेगा हम लोग बड़े अंतर से इस बात 400 सीटे जो जीतेंगे उसमें विनिंग मार्जन जो होगा वो काफी बड़ा रहेगा आरजेडी का दावा है कि लोगों ने महागटबंधन को वोट किया है कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश सिंग कहते हैं कि जनता गोल बंद होकर इंडिया लाइंस को जीता रही है वोटर्स ने अपना रिजल्ट तो सुना दिया नेता जीत के दावे कर रहे हैं लेकिन किस के दावे में कितना दम है ये चार जून को ही पता चलेगा और चुना में जीत के दावे की सियासत को समझ ये ब्यार में पहले फेज की वोटिंग वही ब्यार में कुल मिलाकर साथ फेज में जनाओ है यानि अभी छे फेज में मददान बांकी है नेता जान बुझ कर जीत के दावे करते हैं ताकि कारकरता का मनोबल बढ़े और लोगों का जुकाओ उनकी दरपो और इसलिए अपने वादों को बार बार गिनवाया जाता है